तो ये देखो बेसिकली ये भी एक सर्कुलर मोशन का प्रॉब्लम है बच्चों, ज़्यादा डिफिकल्ट क्वेश्चन है नहीं। कहते हैं कि ये जो है मार्स का एक सेटेलाइट है, ये अपना मार्स है, तो कोई मार्स का सेटेलाइट है जो ऑर्बिट आर में चक्कर लगा रहा है, दिस इज द सैटेलाइट, और ये सेटेलाइट ऐसे जा रहा है और ये मार्स का सेटेलाइट है। तो ये कहते हैं इसका जो टाइम है, टाइम पीरियड जो है वो 2750 सेकेंड है, इतना 275040 ये सेकेंड यहाँ पर दिया हुआ है। और रेडियस, ये जो रेडियस है उसकी वैल्यू भी दी हुई है 9.4 इंटू टेन की पावर 3 किलोमीटर है। तो कहता है calculate the mass of Mars. तो मास ऑफ मार्स कैसे कैलकुलेट, बेसिकली देखो ये, ये भी एक सर्कुलर मोशन का प्रॉब्लम है। तो ये जो सेटेलाइट है, ये जो सेटेलाइट, इस सेटेलाइट को मार्स पुल कर रहा होगा और मार्स इस पे ग्रेविटेशनल फोर्स लगा रहा होगा। तो ये जो ग्रेविटेशनल फोर्स है मार्स का, वही इसको सेंटीपीटल फोर्स देगा। तो मार्स का जो ग्रेविटेशनल फोर्स है तुम देखोगे तो G mass of the Mars और मास ऑफ द सैटेलाइट और यहाँ से रेडियस आर का square is equal to centripetal force mass of the satellite M R omega का स्क्वायर यहाँ से। तो हमें मास ऑफ मार्स निकालना, तो एम यहाँ सेटेलाइट का मास कैंसिल हो गया, तो एम की वैल्यू आ जाएगी वो आर की power cube omega is equal to two pi T, two pi T का स्क्वायर और डिवाइड कर दिया जाए यहाँ जी से। तो फाइनली अगर यहाँ देखोगे तो मास का जो वो मास का, अ, मास आ जाएगा मार्स का, तो यह आ जाएगा फोर पाई स्क्वायर आर की पावर क्यू और कैपिटल जी टी का स्क्वायर। तो ये फाइनल डेरिवेशन आ गया। तो अब सारा डेटा रख दो, तो फाइनली जब सारा डेटा कैलकुलेट करोगे प्यारे बच्चों, तो यहाँ से जो m की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी फोर पाई का स्क्वायर, मतलब हाँ सारा डेटा रखोगे, न्यूमेरिकली हमें कैलकुलेट करना है, तो अगर न्यूमेरिकली कैलकुलेट करना है तो 4 और 3.14 का square is equal to radius. अब रेडियस की वैल्यू तुम रखो, तो रेडियस की वैल्यू रखोगे तो 9.4 इंटू टेन की पावर 3 किलोमीटर है ना, तो 10 की पावर 3 मीटर का क्यू आ जाएगा और डिवाइड कर दें टाइम पीरियड, तो टाइम पीरियड यहाँ दे रखा था 27540 इतना सेकेंड। तो फाइनली ये जो लंबा कैलकुलेशन है अगर मैं इसको कर लेता हूँ तो मास जो आ जाएगा बेसिकली वो आ जाएगा 6.5 इंटू टेन की पावर, अ, 23 के जी। तो ये जो 23 के जी ये वाली जो चीज़ है वो बेसिकली इसका स्क्वायर चढ़ेगा ये, और यहाँ जी की वैल्यू आ जाएगी 6.67 इंटू टेन की पावर 11 माइनस 11। तो ये this is the mass of the Mars. तो आई होप कि आपको क्लियर हो गया होगा ये कहानी। Thanks for watching this video.